नमस्कार साथियों, TestWala के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। मुख्य परीक्षा के सभी स्टूडेंट्स में एक क्वेश्चन जरूर मन में रहता है कि मुख्य परीक्षा के लिए कौन सा पेन यूज करें। तो आज उसी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए हमने ये वीडियो बनाया है। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे सेलो के बटरफ्लो पेन को। लगभग दस रुपये का ये पेन आता है। चलने में बहुत फास्ट चलता है। इसमें एक प्रॉब्लम ये आती है कि इसकी जो इंक है या तो कभी डार्क हो जाती है या कभी थोड़ी हल्की आती है। ओवरऑल देखा जाए तो बहुत अच्छा पेन है। मेरे द्वारा भी यही पेन यूज किया जाता है और ज़्यादातर अभ्यर्थियों के द्वारा इस पेन को मुख्य परीक्षा के लिए यूज किया जाता है। अगर आप चाहें तो इसको यूज कर सकते हैं, काफ़ी अच्छा पेन है, मुख्य परीक्षा के लिए बढ़िया है। दूसरा हम देखते हैं पेंटोनिक। ज़्यादातर अभ्यर्थियों के द्वारा इस पेन का भी यूज किया जाता है। इसमें हम इसकी अच्छाई देखें तो चलने में बहुत अच्छा है, थोड़ा सा डार्क चलता है और पकड़ की बात करें तो थोड़ी पतली पकड़ है। और इसमें एक प्रॉब्लम बस ये आती है कि इसकी जो पेन की निब है वह थोड़ी सी हल्की सी ज़्यादा लंबी है, तो कईयों के लिए कंफर्टेबल हो सकता है, कईयों के लिए अनकंफर्टेबल रहता है। तो आप चाहे तो इसको भी यूज करते हैं। प्राइस इसकी सेम ही है, आठ से दस रुपये का ये पेन मिल जाता है। यदि आप ज़्यादा मंगाएंगे तो शायद कम का भी पड़ जाए। नेक्स्ट देखते हैं हम पायलट पेन। काफ़ी अभ्यर्थियों के द्वारा ये पेन यूज किया जा रहा है। अगर हम प्राइस की बात करें तो प्राइस में थोड़ा सा यह महंगा है, तीस से चालीस रुपए तक का ये पेन मिलता है और इसमें यह रिफिल भी हो जाता है। और इससे बस फ़ायदा यह है कि जिसकी राइटिंग थोड़ी बड़ी हो तो वो इस पेन का यूज कर सकते हैं। यह इसकी निब काफ़ी पतली होती है, पॉइंट फाइव इसकी निब है, तो लिखने में जो राइटिंग आती है वह थोड़ी सी शार्प आती है। तो लिखा इससे जो है लेखन शैली आप सुधार सकते हैं। और यदि स्पीड की बात करें तो चलने में भी काफ़ी अच्छा चलता है ये पेन। जिसकी राइटिंग छोटी है वो इस पेन को यूज ना करे, क्योंकि उससे आपकी राइटिंग और भी जो आपके शब्द बनेंगे वो और भी छोटे बनेंगे। ठीक, तो यदि आपके पास बजट ठीक ठाक है तो इस पेन को मुख्य परीक्षा के लिए आप यूटिलाइज कर सकते हैं। नेक्स्ट जो आपका पेन है वो है पायलट का we seven. यह रिफिल पेन है। यह इसकी जो निब है थोड़ी मोटी है, तो स्पष्ट अक्षर जिसके नहीं बनते हैं वो इस पेन का यूटिलाइज कर सकते हैं। चलने में बहुत फास्ट चलता है। बस इसमें एक प्रॉब्लम ये है कि कभी कभी ये जैसे कि आयोग द्वारा जो कॉपी दी जा रही है काफ़ी निम्न स्तर की कॉपी उपलब्ध कराई जाती है, तो इसमें इंक पन्ने पे फैलने का डर रहता है कि इसमें जो इंक है थोड़ी ज़्यादा छूटती है लिखने में, तो आपके जो है दूसरे साइड पर वह इंक, वह जो आप शब्द लिख रहे हैं वो छपने का डर रहता है। वैसे अच्छा पेन है ओवरऑल और काफ़ी अच्छा चलता है। प्राइस की बात करें तो प्राइस में यह थोड़ा महंगा है, सत्तर से अस्सी रुपये का ये पेन आता है। यदि आपकी बजट की कोई प्रॉब्लम ना हो तो इस पेन का भी यूटिलाइज कर सकते हैं। और जिसकी ग्रिप थोड़ी मोटी है उसके लिए पेन कंफर्टेबल रहेगा। इसकी जो ग्रिप है, पकड़ है, वो मोटी है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं गोल्डेक्स के क्लासी पेन की। गोल्डेक्स का जो क्लासी पेन है लिखने में बहुत शानदार है, स्पीड इससे काफ़ी अच्छी आती है, चलने में काफ़ी शानदार है। कई अभ्यर्थियों के द्वारा ये पेन यूज किया जाता है। तो यदि आपकी पकड़ इस पेन पर बन रही हो तो आप इसका यूटिलाइज कर सकते हैं। मैं आपको बताना चाहूँगा साथियों कि जो भी पेन आप यूज करें तो उसको कंटिन्यू यूज करें। जो भी पेन मेरे द्वारा यहाँ बताए जा रहे हैं यदि आपको पसंद आते हैं तो उन सभी को आप खरीद कर एक बार एक एक पेन खरीद कर एक बार यूज कर लीजिए कि कौन सा कौन सा पेन आपको कंफर्टेबल है, आपके हैंड में ना कौन सा पेन सही पकड़ में आ रहा है। यदि पेन अच्छा रहता है तो लिखने में मज़ा आता है और सारे डाउट क्लियर हो जाते हैं और एक कॉन्फिडेंस बिल्ड होता है। ठीक, तो ये गोल्डेक्स का क्लासी पेन है, इसको भी आप देख सकते हैं। नेक्स्ट हमारा आखिरी पेन है जो विन का फोर्स है। ये पेन भी कई सारे अभ्यर्थियों के द्वारा यूज किया जाता है, लिखने में और चलने में काफ़ी अच्छा चलता है, शानदार पेन है। यदि आपने अभी तक इस पेन को नहीं यूज किया तो एक बार यूज करके इसको देख सकते हैं। बाकी जो भी पेन की लिंक है वो हम अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। यदि आप वहां से परचेज करना चाहें तो लिंक पर क्लिक करके वहां से आप परचेज कर सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा और वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।